अभी आपने जो वीडियो देखा उसको देखकर हर कोई चोग जाए ऐसा रहस्यमाई खतरनाक जीव जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे इस जानवर का नाम है बीजू अंग्रेजी में इसे हनी बेजर के नाम से जानते हैं ये इतना रहस्यमाई जानवर है जो समसान में रहता है इसका बोजन क्या है आपको पता है इसका बोजन है मुर्दो का मास हाँ आप सही सुन रहे हैं समसान में रहकर गड़े हुए मूर्दों को यह खा जाता है अब आप एक बार इस वीडियो को देखिए बड़ा डरावना सा जानवर हैं पर बहुत ही मज़ेदार हैं अब आपने देख ही लिया कि यह मिट्टी को खोद खोद के अंदर गुस के गड़े वे मूर्दों को खा जाता है जूकि यह मासाहरी जानवर हैं और एक दम लड़ा को सोबाव रखता है इसकी बहुत ही मोटी चमड़ी है इसके बारी बरकम मोटे नाखून और नुकिले दांच से ये एक बार तो सेर पर भी हमलाग कर सकता है निकालता है भूतो जैसी आवाज अक्सर हम रात में समसान के पास से होकर गुजरते हैं तो कई लोग कहते हैं ना कि उन्होंने भूतों की आवाज सुनी वो उन्हें बुला रहा था पर असल में वो भूत भूत नहीं होता वो बीजू होता है जो मुर्दों को खाकर चिलाने लगता है और जब हम समसान में जाकर देखते हैं तब तक वो कहीं जमीन में गुज जाता है पर ये अनुबव तो डरावना ही होगा कि हम रात में कहीं जा रहे हैं और हमें ऐसी आवाज सुनाई दे एसा जानवर भारत में बड़ी संख्या में पाय जाता है भारत के अलावा अफरीका में भी ये जानवर मिल जाएगा इसकी डरावनी सकल और लंबे नाखुन से हर कोई एक बार तो इससे डर ही जाए ये इतनी रफटार से मिट्टिक होता हैं जैसे कोई जैसी भी चल रही हो अब अगली बार कोई जंगल से आप निकलो और डरावनी अवाज सुनो तो भागना मत वो बीजू है जो ये डरावनी अवाजे निकाल रहा है ये जीव मात्र समसान या कबरिस्तान में ही मिलेगा इतनी बयंकर चीक से ये चीकता है कि मानो कोई भूत आप सायद नहीं जानते होंगे कि इस जानवर को गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकोर्ड ने दुनिया का सबसे निर्भीक और निडर जानवर का खिताब दिया है इससे हनी बेजर की कई सारी परजातिया है भारत में पाई जाने वाली हनी बेजर की परजाति दूसरे देशों जैसे अफ्रीका की हनी बेजर की परजाति से पूरी तरह से अलग है पर परजाति के विपरितिन सब के गुण एक समान है तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को प झाल झाल